सोलन भारतिय जनता पार्टी विधी के वों विधी विशे विभाग प्रकोष्ट द्वारा एक बैठक का आयोजित किया गया जिसमें सरकार द्वारा विभिन विभागों में न्युक्त किये गए अधिवक्ताओं का स्वागत वा अभिननदन किया गया साथी न्यूक्ति देने पर प्रदेश सरकार का भी अभार व्यक्ति किया गया बैठक में भाजपानेता डॉक्टर राजेश का शेब बतोर मुख्य अतिती शरीक हुए भारतिय जनता पार्टी विधेकें विधे विशय विभाग प्रकोष्ट की सोलन में आयोजित पैठक में उपस्थित अधिवक्ताओं ने अपने विचार रखते हुए कहा कि वो कानून के दायरे में रहकर पार्टी को सशक्त बनाने के लिए भर सक प्रयास करेंगे ताकि भाजपा सरकार द्वारा चलाई जा रही विधिक जनकल्यानकारी योजनाओं का लाभ आम जनता को मिल सके भाजपानेता राजेश कशप ने सरकार द्वारा विभिन विभागों में निक्त किये गए अधिवक्ताओं को बथाई देते हुए कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा विधि प्रकोष्ट में सोलन के कई यवा अधिवक्ताओं को विभिन विभागों में निक्त किया है जिस करेंगे और साथ-साथ में उनको उनके साथ जो है एक हमारा वार्तराब भी होगा कि की सतरह से सरकार की नीतियों को ऋ है वह usted किया जायाए वीदी प्रकोष्ट का जो मुख्य वहीं भाजपा विधिक औंविधी विशे विभाग प्रकोष्ट सोलन के अध्यक्ष कमर प्रदीप सिंग ने प्रदेश सरकार का अधिवक्ताओं की नियुक्ति के लिए अभार जताया। उन्हों का कि जो दाई तो भाजपा सरकार ने अधिवक्ताओं को दिया है वो सभी तनमन से निभाएंगे ताकि आने वाले चुनाओं में भाजपा को मजबूती प्रदान की जा सके। इसे आने वाले लोग समाज चुनाओं में जिस तरह के भी उमीद हमसे भारती जंता पार्टी जो हमें टार्गट देगी और हमारे डॉक्टर राजेश कश्यप जी जो टार्गट देंगे जो इनका मार्दर्शन रहेगा उसमें भाजपा वीदी प्रकोष जो है बड़ी भध